C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छह की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय आठ, Dashamlav, पृष्ठ एक सौ बानवे। आठ दशमलव छह, दशमलव संख्याओं का जोड़। इन्हें कीजिए। शून्य दशमलव तीन पाँच और शून्य दशमलव चार दो को जोड़िए। एक वर्ग लेकर उसे सौ समान भागों में बांटिए। इस वर्ग में शून्य दशमलव तीन पाँच को दर्शाने के लिए तीन Dashansh को छायांकित करें और पाँच Shatansh में रंग भरें। इसी वर्ग में शून्य दशमलव चार दो को दिखाने के लिए चार Dashansh को छायांकित करें और दो Shatansh में रंग भरें। अब वर्ग में कुल दसवों और कुल सौवों की संख्या निकाल लें। यहाँ एक सारणी है, तीन स्तंभ हैं, इकाई, Dashansh, Shatansh, शून्य तीन पाँच, शून्य चार दो और इनका जोड़ हुआ शून्य सात सात। अतः शून्य दशमलव तीन पाँच जमा शून्य दशमलव चार दो बराबर शून्य दशमलव सात सात। इस प्रकार जैसे हम पूर्ण संख्याओं को जोड़ते हैं, ऐसे ही दशमलव संख्याओं को भी जोड़ सकते हैं। क्या अब आप शून्य दशमलव छह आठ और शून्य दशमलव पाँच चार को जोड़ सकते हैं? इकाई, Dashansh, Shatansh, शून्य छह आठ, शून्य पाँच चार, इनका जोड़ हुआ एक दो दो। अतः शून्य दशमलव छह आठ जमा शून्य दशमलव पाँच चार बराबर एक दशमलव दो दो। पृष्ठ एक सौ तिरानवे। प्रयास कीजिए, ज्ञात कीजिए। एक, शून्य दशमलव दो नौ जमा शून्य दशमलव तीन छह, दो, शून्य दशमलव सात जमा शून्य दशमलव शून्य आठ, तीन, एक दशमलव पाँच चार जमा एक दशमलव आठ शून्य, चार, दो दशमलव छह छह जमा एक दशमलव आठ पाँच। उदाहरण बारह। लता ने नौ रुपये पचास पैसे का एक पेन खरीदा और दो रुपये पचास पैसे की एक पेंसिल खरीदी। उसने कुल कितने रुपए खर्च किए? हल, पेन पर खर्च किया गया धन बराबर नौ रुपये पचास पैसे, पेंसिल पर खर्च किया गया धन बराबर दो रुपये पचास पैसे। कुल खर्च किया बराबर नौ रुपये पचास पैसे जमा दो रुपये पचास पैसे बराबर बारह रुपये। उदाहरण तेरह।
सैमसन ने पाँच किलोमीटर बावन मीटर की दूरी बस से, दो किलोमीटर दो सौ पैंसठ मीटर कार से और शेष एक किलोमीटर तीस मीटर पैदल चलकर तय की। उसने कुल कितनी दूरी तय की? हल, बस द्वारा तय की गई दूरी बराबर पाँच किलोमीटर बावन मीटर बराबर पाँच दशमलव शून्य पाँच दो किलोमीटर। कार द्वारा तय की गई दूरी बराबर दो किलोमीटर दो सौ पैंसठ मीटर बराबर दो दशमलव दो छह पाँच किलोमीटर। पैदल तय की गई दूरी बराबर एक किलोमीटर तीस मीटर बराबर एक दशमलव शून्य तीन शून्य किलोमीटर। इस प्रकार तय की गई कुल दूरी है पाँच दशमलव शून्य पाँच दो किलोमीटर जमा दो दशमलव दो छह पाँच किलोमीटर जमा एक दशमलव शून्य तीन शून्य किलोमीटर, यानी आठ दशमलव तीन चार सात किलोमीटर। अतः तय की गई कुल दूरी बराबर आठ दशमलव तीन चार सात किलोमीटर। उदाहरण चौदह। राहुल ने चार किलोग्राम नौ ग्राम सेब, दो किलोग्राम साठ ग्राम अंगूर और पाँच किलोग्राम तीन सौ ग्राम आम खरीदे। खरीदे गए सभी फलों का कुल वज़न कितना था? हल, सेबों का वज़न बराबर चार किलोग्राम नब्बे ग्राम बराबर चार दशमलव शून्य नौ शून्य किलोग्राम। अंगूरों का वज़न बराबर दो किलोग्राम साठ ग्राम बराबर दो दशमलव शून्य छह शून्य किलोग्राम। आमों का वज़न बराबर पाँच किलोग्राम तीन सौ ग्राम बराबर पाँच दशमलव तीन शून्य शून्य किलोग्राम। अतः खरीदे गए फलों का कुल वज़न चार दशमलव शून्य नौ शून्य किलोग्राम जमा दो दशमलव शून्य छह शून्य किलोग्राम जमा पाँच दशमलव तीन शून्य शून्य किलोग्राम, यानी ग्यारह दशमलव चार पाँच शून्य किलोग्राम। खरीदे गए फलों का कुल वज़न बराबर ग्यारह दशमलव चार पाँच शून्य किलोग्राम। पृष्ठ एक सौ चौरानवे। प्रश्नावली आठ दशमलव पाँच। एक, निम्न में से प्रत्येक का जोड़ ज्ञात करें। ए, शून्य दशमलव शून्य शून्य सात जमा आठ दशमलव पाँच जमा तीस दशमलव शून्य आठ। बी, पंद्रह जमा शून्य दशमलव छह तीन दो जमा तेरह दशमलव आठ। सी, सत्ताईस दशमलव शून्य सात छह जमा शून्य दशमलव पाँच पाँच जमा शून्य दशमलव शून्य शून्य चार। डी, पच्चीस दशमलव छह पाँच जमा नौ दशमलव शून्य शून्य पाँच जमा तीन दशमलव सात। ई, शून्य दशमलव सात पाँच जमा दस दशमलव चार दो पाँच जमा दो। एफ, दो सौ अस्सी दशमलव छह नौ जमा पच्चीस दशमलव दो जमा अड़तीस।
दो, रशीद ने पैंतीस दशमलव सात पाँच रुपये में गणित की और बत्तीस दशमलव छह शून्य रुपये में विज्ञान की पुस्तक खरीदी। रशीद द्वारा खर्च किया गया कुल धन ज्ञात कीजिए। तीन, राधिका की माँ ने उसे दस दशमलव पाँच शून्य रुपये दिए और पिता ने पंद्रह दशमलव आठ शून्य रुपये दिए। उसके माता पिता द्वारा दिया गया कुल धन ज्ञात कीजिए। चार, नसरीन ने अपनी कमीज के लिए तीन मीटर बीस सेंटीमीटर कपड़ा खरीदा और दो मीटर पाँच सेंटीमीटर पैंट के लिए खरीदा। उसके द्वारा खरीदे गए कपड़े की कुल Lambai निकालिए। पाँच, नरेश प्रातः काल में दो किलोमीटर पैंतीस मीटर चला और सायंकाल में एक किलोमीटर सात मीटर चला। वह कुल कितनी दूरी चला? छह, सुनीता अपने स्कूल पहुँचने के लिए पंद्रह किलोमीटर दो सौ अड़सठ मीटर की दूरी बस से, सात किलोमीटर सात मीटर की दूरी कार से और 500 मीटर की दूरी पैदल तय करती है। उसका स्कूल उसके घर से कितनी दूर है? सात, रवि ने पाँच किलोग्राम 400 ग्राम चावल, दो किलोग्राम 20 ग्राम चीनी और 100 किलोग्राम 850 ग्राम आटा खरीदा। उसके द्वारा की गई खरीदारी का कुल भार या वज़न ज्ञात कीजिए। आठ दशमलव सात, दशमलव संख्याओं का घटाना। दो दशमलव पाँच आठ में से एक दशमलव तीन दो घटाइए। इसे हम एक सारणी द्वारा दिखा सकते हैं। इकाई Dashansh Shatansh दो पाँच आठ घटा एक तीन दो एक दो छह अतः दो दशमलव पाँच आठ घटा एक दशमलव तीन दो बराबर एक दशमलव दो छह। इस प्रकार दशमलव संख्याओं को घटाया जा सकता है यदि Shatansh में से Shatansh स्थान का अंक, Dashansh में से Dashansh स्थान का अंक और इकाई में से इकाई अंक और आगे इसी प्रकार घटाएँ जैसे हमने जोड़ में किया। कभी-कभी दशमलवों को घटाने के लिए हमें संख्या के अंकों के समूह फिर से बनाने होते हैं, जैसा जोड़ में किया गया। आइए तीन दशमलव पाँच में से एक दशमलव सात चार घटाएँ। पृष्ठ एक सौ पिचानवे। सारणी, इकाई Dashansh Shatansh, तीन पाँच शून्य घटा एक सात चार। संख्या में सौवें स्थान के अंकों को घटाने पर, जो कि यहाँ संभव नहीं है, अतः फिर से समूह बनाने पर हमें प्राप्त होगा एक दशमलव सात छह। अतः तीन दशमलव पाँच घटा एक दशमलव सात चार बराबर एक दशमलव सात छह।
प्रयास कीजिए। पाँच दशमलव चार छह में से एक दशमलव आठ पाँच घटाएँ। आठ दशमलव दो आठ में से पाँच दशमलव दो पाँच घटाएँ। दो दशमलव दो नौ में से शून्य दशमलव नौ पाँच घटाएँ। पाँच दशमलव छह आठ में से दो दशमलव दो पाँच घटाएँ। उदाहरण पंद्रह है। अभिषेक के पास सात रुपये पैंतालीस पैसे हैं। वो पाँच रुपये तीस पैसे की टॉफी खरीदता है। अभिषेक के पास अब कितने रुपए शेष बचते हैं? हल, कुल धन बराबर सात रुपये पैंतालीस पैसे। टॉफी पर किया गया खर्च बराबर पाँच रुपये तीस पैसे। शेष धन बराबर सात रुपये पैंतालीस पैसे घटा पाँच रुपये तीस पैसे बराबर दो रुपये पंद्रह पैसे। उदाहरण सोलह। उर्मिला का घर उसके स्कूल से पाँच किलोमीटर तीन सौ पचास मीटर की दूरी पर है। वह एक किलोमीटर सत्तर मीटर पैदल चलती है और शेष दूरी बस से तय करती है। बस द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात कीजिए। हल, स्कूल से घर की कुल दूरी बराबर पाँच दशमलव तीन पाँच शून्य किलोमीटर। पैदल तय की गई दूरी बराबर एक दशमलव शून्य सात शून्य किलोमीटर। अतः बस द्वारा तय की गई दूरी बराबर पाँच दशमलव तीन पाँच शून्य किलोमीटर घटा एक दशमलव शून्य सात शून्य किलोमीटर बराबर चार दशमलव दो आठ शून्य किलोमीटर। इस प्रकार बस द्वारा तय की दूरी बराबर चार दशमलव दो आठ शून्य किलोमीटर बराबर चार किलोमीटर दो सौ अस्सी मीटर। उदाहरण सत्रह है। कंचन पाँच किलोग्राम दो सौ ग्राम वज़न का एक तरबूज खरीदती है। इसमें से दो किलोग्राम सात सौ पचास ग्राम उसने अपने पड़ोसी को दे दिया। कंचन के पास कितना तरबूज बचा? पृष्ठ एक सौ छियानवे। हल, तरबूज का कुल वज़न बराबर पाँच दशमलव दो शून्य शून्य किलोग्राम। पड़ोसी को दिए गए तरबूज का वज़न बराबर दो दशमलव सात पाँच शून्य किलोग्राम। अतः बचे हुए तरबूज का वज़न बराबर पाँच दशमलव दो शून्य शून्य किलोग्राम घटा दो दशमलव सात पाँच शून्य किलोग्राम बराबर दो दशमलव चार पाँच शून्य किलोग्राम। प्रश्नावली आठ दशमलव छह। एक, निम्न को घटाओ। ए, बीस रुपये पिछहत्तर पैसे में से अठारह रुपये पच्चीस पैसे। बी, दो सौ पचास मीटर में से दो सौ दो दशमलव पाँच चार मीटर। सी, आठ दशमलव चार रुपये में से पाँच दशमलव चार शून्य रुपये। डी, पाँच दशमलव दो शून्य छह किलोमीटर में से दो दशमलव शून्य पाँच एक किलोमीटर। ई, दो दशमलव एक शून्य सात किलोग्राम में से शून्य दशमलव तीन एक चार किलोग्राम।
दो, मान ज्ञात कीजिए। ए नौ दशमलव सात पाँच छः घटा छः दशमलव दो आठ, बी इक्कीस दशमलव शून्य पाँच घटा पंद्रह दशमलव दो सात, सी अठारह दशमलव पाँच घटा छः दशमलव सात नौ, डी ग्यारह दशमलव छः जमा नौ दशमलव आठ चार सात। तीन, राजू एक पुस्तक पैंतीस रुपये पैंसठ पैसे की खरीदता है। उसने दुकानदार को पचास रुपए दिए। दुकानदार ने उसे कितने रुपए वापस दिए? चार, रानी के पास अठारह रुपए पचास पैसे हैं। उसने ग्यारह रुपए पिछहत्तर पैसे की एक आइसक्रीम खरीदी। अब उसके पास कितने रुपए बचे? पाँच, टीना के पास बीस मीटर पाँच सेंटीमीटर लंबा कपड़ा है। उसमें से उसने एक पर्दा बनाने के लिए चार मीटर पचास सेंटीमीटर कपड़ा काट लिया। टीना के पास अब कितना लंबा कपड़ा बचा? छह, नमिता प्रतिदिन 20 किलोमीटर 50 मीटर की दूरी तय करती है। इसमें से 10 किलोमीटर 200 मीटर दूरी वह बस द्वारा तय करती है और शेष ऑटो रिक्शा द्वारा। नमिता ऑटो रिक्शा द्वारा कितनी दूरी तय करती है? सात, आकाश 10 किलोग्राम सब्जी खरीदता है, जिसमें से 3 किलोग्राम 500 ग्राम प्याज, 2 किलोग्राम 75 ग्राम टमाटर और शेष आलू हैं। आलू का वजन ज्ञात कीजिए। पृष्ठ एक सौ सत्तानवे। हमने क्या चर्चा की? एक, एक पूरी इकाई के भागों को जानने के लिए हम एक इकाई को खंड से दर्शाएँगे। एक खंड के दस बराबर भाग करने पर प्रत्येक भाग उस इकाई का एक बटा दस यानी एक Dashansh होगा। इसे हम शून्य दशमलव एक के रूप में लिख सकते हैं, जो कि दशमलव निरूपण है। इस बिंदु को हम दशमलव कहते हैं, जो कि इकाई और Dashansh स्थान के अंकों के बीच लगाया जाता है। दो, प्रत्येक भिन्न जिसका हर दस हो को दशमलव रूप में लिखा जा सकता है और इसके विपरीत प्रत्येक दशमलव संख्या को भी भिन्न रूप में लिखा जा सकता है। तीन, एक खंड को सौ समान भागों में बांटने पर प्रत्येक भाग उस इकाई का एक बटा सौ यानी एक Shatansh भाग है। दशमलव रूप में इसे हम शून्य दशमलव शून्य एक लिख सकते हैं। चार, प्रत्येक भिन्न जिसका हर सौ हो को दशमलव रूप में लिखा जा सकता है और उसके विपरीत प्रत्येक दशमलव संख्या को भी भिन्न रूप में लिखा जा सकता है।
पाँच, स्थानीय मान सारणी में जैसे जैसे हम बाएँ से दाएँ की ओर जाते हैं, गुणनखंड पिछले गुणक का एक बटा दस हो जाता है। स्थानीय मान सारणी को हम आगे भी बढ़ा सकते हैं। Shatansh स्थान से Shatansh का एक बटा दस हजारवें एक बटा हजार स्थान तक, जिसे हम दशमलव रूप में शून्य दशमलव शून्य शून्य एक भी लिखते हैं। छह, दशमलव संख्याओं को संख्या रेखा पर भी दर्शाया जा सकता है। सात, प्रत्येक दशमलव को भिन्न रूप में लिखा जा सकता है। आठ, दो दशमलव संख्याओं की आपस में तुलना की जा सकती है। तुलना संख्या के पूर्ण भाग, जो कि दशमलव बिंदु की बाईं ओर के अंक होते हैं, से शुरू की जाती है। यदि पूर्ण भाग समान है तो Dashansh स्थान के अंकों की तुलना की जाती है, और यदि ये भी समान हो तो अगले अंक को देखें। यह क्रम आगे बढ़ता रहता है। नौ, दशमलवों का प्रयोग धन, Lambai और भार यानी वज़न की इकाइयों को दर्शाने के लिए किया जाता है। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.